नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। तो भाई जिस चीज़ का आप लोगों को इंतज़ार था वो इंतज़ार ख़त्म हुआ। डिपार्टमेंट ने टेक्नीशियन के जो आप लोगों के फिर से फॉर्म ओपन होने थे उसकी जानकारी दे दी है। तो ये नोटिस आ गया है, आप लोगों को टेलीग्राम पे नोटिस मैं प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। अब आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को प्रॉपर जानकारी देने से पहले, क्योंकि इसमें नए बच्चे भी अप्लाई कर पाएंगे, जिन बच्चों ने टेक्नीशियन के नोट्स अभी तक नहीं प्राप्त किए हैं, लिए नहीं है, तो भाई डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिंक दे दिया है। App Download करते ही, रजिस्टर करते ही फ्रंट पेज पे आपको टेक्नीशियन के नोट्स दिख जाएंगे। आप लोग जाकर लेकर अपनी स्टडी शुरू कर सकते हैं। और जो, जो बच्चे अभी ऑलरेडी स्टडी कर रहे हैं उनको रिकमेंड करूंगा कि वो जो हैंड रिटन नोट्स इसमें स्पेशली हैं उसका यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि वो आप लोगों को बहुत काम आने वाले हैं। लगभग ये मान के चलो तीस या चालीस नंबर का इजाफा आप लोगों का एग्ज़ाम में उससे हो जाएगा अगर आप उसे ठीक तरीके से पढ़ते हो तो, ठीक है। स्पेशली जो आप लोगों के पीसीबी के नोट्स हैं उसकी बात कर रहा हूँ, और बाकी कंटेंट आपका सिलेबस वाइज है, आप लोग जाके चेकआउट कर लेना। आगे बात करते हैं पहले पॉइंट पे। एक्चुअली ये कोरिजेंडम नोटिस है। कोरिजेंडम मतलब इसमें बदलाव किया गया है, तो जो बदलाव किए गए हैं वो आपको दिखा देता हूँ, कब से आपका फॉर्म चालू हो रहा है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो railway recruitment board have publish centralise notification two twenty, twenty four for the recruitment technician grade three with nine one four four vacancy for open line category seventeen. ये कैटेगरी थी पहली जिसमें जो है बाईस कैटेगरी को इंक्लूड कर दिया और टोटल वैकेंसी को कर दिया चौदह हज़ार दो सौ अट्ठानवे। उसके बाद the post parameter, education qualification, medical standard and suitability of the post of P W B D for newly added categories number उन्नीस और चालीस are enclose herewith as annexure A two of centralise notification. तो इस कैटेगरी के लिए आप लोग जो है एनेक्सचर टू इसका पढ़ लेना, अगर ना समझ आए तो मुझे बता देना भाई, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। पुराने नोटिस में ही दे रखा है तो पुराना नोटिस आप लोग रेफर कर लेना। थर्ड पॉइंट में the community wise category wise position of above revise vacancy of technician grade three for old and new post of all R R Bs number two to forty are enclosed herewith as centralise number. ये जो दे रखा है ये एनेक्सचर आप लोगों को पुराने नोटिस से ही पढ़ने के लिए बोल रहे हैं, और अलग से भी इन्होंने एनेक्सचर आप लोगों के लिए पब्लिश किए हुए हैं, आप इनकी साइट्स पे जाके चेक कर सकते हैं, आरआरबी की मल्टीपल साइट्स पे। अभी इस नोटिस को मल्टीपल साइट्स पे अपडेट नहीं किया गया है, तो धीरे-धीरे करके आपको साइट पे भी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद चौथा जो पॉइंट है, the education qualification and medical standard and P W D attributes be, being different for some of new category of post added under centralise notification, an opportunity will be given to fresh eligible candidate to apply against centralized notification. सारी चीज़ें मैं इतना बता दूं ऑलमोस्ट सेम है, कुछ चीज़ों में बदलाव किया गया है। अगर आप बोलोगे तो मैं एक बार नोटिफिकेशन ये जो इनके एनेक्सचर दे रखे हैं ना, इसको लेकर साथ के साथ आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। उसके बाद पांचवा पॉइंट जो है, the existing candidate will also be given an opportunity to change their option of RRB. आप लोग अपनी आरआरबी को चेंज कर सकते हैं with preference of zonal railway.
तो जोनल रेलवे के अकॉर्डिंग आप लोग चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। तो प्रेफरेंस आप लोगों को यहाँ पर दी जा रही है। उसके बाद इसका जो लिंक है फॉर्म का वो आप लोगों का दो तारीख से चालू होगा, दो अक्टूबर से, और सोलह तक चलेगा। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना, इसके लिए पंद्रह दिन आप लोगों को दिए जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को इसकी अपडेट देखने को मिल जाएगी। उसके बाद जो आप लोगों का मॉडिफिकेशन विंडो ओपन होगा उसके लिए ढाई सौ रुपये लगेंगे भाई, और आप लोगों को पाँच दिन का समय दिया जाएगा, सत्रह दस दो हज़ार चौबीस से इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस तक। उसके बाद separate notice will be publish about the modalities procedures to get the existing application data, new application submission for both existing and new candidate. तो ये कुछ और आप लोगों के लिए नोटिस और अपडेट प्रोवाइड करेंगे। जो फॉर्म है इनका उसमें कुछ चीज़ें चेंज करेंगे, तो वो सारी चीज़ें जब इसका फॉर्म चालू होगा, जो आपको डेट बताई है उस दिन, वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। This corrigendum and addendum number including annexures, उसके बाद the corrigendum and addendum number one including annexure, इस तरीके से लैंग्वेज इन्होंने दे रखी है, थोड़ा सा कंफ्यूज कर रही है। तो ये यही बोल रहा है कि जो आप लोगों का नोटिस है उसे भी आप लोग सिंपल भाषा में रेफ़र करके चले, जो एनेक्सचर है उनको रेफ़र करके चले। मैं आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर करके दे दूंगा, परेशान मत होइए। और अगर आप लोगों के जो जो डाउट आप लोगों को दिख रहे हैं, माइंड में आ रहे हैं, वो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, उसके जवाब आप लोगों को वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगे। All other terms and condition mention in centralise notification for technician grade three stand good, मतलब जैसे पहले कंडीशन थी वो आपकी सेम रहेगी। ये कॉन्टैक्ट नंबर है आप लोगों के रेलवे के, आप चाहें तो इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और ये जो है R R B dot help at C S C dot G O V dot in इनका जो है हेल्पलाइन ईमेल I D है। टाइमिंग ये दे रखी है। उसके बाद इन्होंने जो है यहाँ पर ट्रेड दे रखी है, तो ये ट्रेड के स्नैपशॉट आप लोग ले लेना, ठीक है, एक बार देख लेना कौन अप्लाई कर सकता है। हालांकि ट्रेड वही है जो पहले इन्होंने दे रखी, कुछ बदलाव नहीं किए। कोपा जैसी ट्रेड वाले बच्चे बोल रहे थे कि सर जी हमारे लिए ऐड की जाएगी फिर से, तो भाई आप लोगों के लिए कोपा जैसी ट्रेड को ऐड नहीं किया, सिलेबस में किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया, सारी चीज़ें सेम है। वैकेंसीज़ का काउंट आप लोग देख लो, ये आप लोगों के सामने है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। और अभी जो है आप लोगों के लिए जो अपडेट आई है मैंने प्रोवाइड कर दी है, आगे भी कोई अपडेट आएगी तो उसकी भी जानकारी आप लोगों को मैं अच्छे तरीके से प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये नोटिस आप लोग रेफ़र कर सकते हैं। धन्यवाद।